हम ये पढ़ चुके हैं कि होम टैब के अंदर छः सब टैब्स आती हैं, ठीक है? तो उसमें हमारा क्या था? क्लिप बोर्ड था, क्लिप बोर्ड था, ठीक है? क्लिप बोर्ड के बाद जो इंपॉर्टेंट टैब आती है होम टैब के ही अंदर, वो होती है फॉन्ट टैब। वो क्या होती है? फॉन्ट टैब। तो फॉन्ट टैब के बारे में पढ़ेंगे हम इसमें, ठीक है? तो फॉन्ट सबको पता ही है, हमारा फॉन्ट टैब हमें फॉन्ट्स के साइज़, नेम डिफाइन करने में हेल्प करता है। तो फॉन्ट टैब में सबसे पहले हमें यहाँ मिलता है फॉन्ट नेम बॉक्स। क्या बोलते हैं इसे? फॉन्ट नेम बॉक्स, जिसमें हमारे अलग अलग फॉन्ट के स्टाइलिंग्स होती हैं, मतलब नेम्स होते हैं। जैसे जो सबसे कॉमन हम यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं कैलिब्री, कैलिब्री ये सुनो। तो इस बॉक्स का नाम क्या हो गया? Font name box. तो होम टैब के अंदर फॉन्ट टैब आता है, एक सब टैब आता है, और उसके अंदर हम क्या करते हैं? फॉन्ट नेम बॉक्स को देखते हैं, ठीक है। फॉन्ट नेम बॉक्स के जस्ट साइड में एक होता है फॉन्ट साइज़ बॉक्स, ऐसे रहता है वो, ठीक है। और उसमें नंबर्स होते हैं, सबको पता है। और यहाँ पे एक एरो भी होता है जिससे हम नंबर का साइज़ बढ़ा सकते हैं, ठीक है। मिनिमम एट से हम मैक्सिमम कहाँ तक जाते हैं? सेवेंटी टू तक। तो इसे हम क्या बोलते हैं? फॉन्ट साइज़ बॉक्स। क्या बोलते हैं? Font size box. और ये सब पॉइंट्स में ही मेजर करे जाते हैं। और पॉइंट्स मैंने बता दिया था कि वन पॉइंट का मतलब क्या होता है? वन बाई सेवेंटी टू। तो दो सब टैब्स पढ़ ली। तो पहला कौन सा बताया मैंने? यहाँ पे फॉन्ट नेम बॉक्स, फिर फॉन्ट साइज़ बॉक्स। उसके बाद क्या आता है? दो ए बने रहते हैं ऐसे, एक बड़ा बना रहता है, एक छोटा बना रहता है। ये क्या करेगा? फॉन्ट साइज़ को इंक्रीज़ कर देगा और ये फॉन्ट साइज़ को डिक्रीज़ कर देगा। मान लिया तुम इसे क्लिक करते जाओ तो तुम्हारा सी है, क्लिक करा और बड़ा हो गया, क्लिक करा और बड़ा हो गया, तो ये क्या करेगा? तुम्हारे फॉन्ट साइज़ को बढ़ाता जाएगा। और मान लिया तुम्हारा ये सी है, तुम इस वाले को क्लिक करो, किस वाले को? स्मॉल वाले को, ये तुम्हारा साइज़ डिक्रीज़ करता जाएगा। इसे क्लिक करोगे एक बार तो ये छोटा हो गया, और क्लिक करोगे और छोटा हो गया। तो ये फ़ॉन्ट का साइज़ बढ़ाता है और ये फ़ॉन्ट का साइज़ घटाता है, ठीक है। तो ये कौन कौन सी टैब्स पढ़ ली मैंने? हमने बता दिया font size box, name box, font size box, और क्या हो गया हमारा अपर के ऊपर ले जाने का साइज़ को और नीचे ले जाने का, अपर के और फॉन्ट इंक्रीजेस फॉन्ट साइज़ और डिक्रीजेस फॉन्ट साइज़। यहाँ तक क्लियर है। अब उसके नीचे ही एक और होता है बोल्ड, इटैलिक्स और अंडरलाइन। ये तो सबको पता है, बोल्ड, इटैलिक्स और अंडरलाइन, ये तीन ऑप्शन और होते हैं हमारे पास। इसे हम बोल्ड कर सकते हैं, कोई भी चीज़ है तो उसे बोल्ड करोगे तो वो हाईलाइटेड हो जाती है, हाईलाइट हो जाएगी इस तरह से। इटैलिक्स में तुम्हारा ए ऐसे चला जाएगा और अंडरलाइन में क्या हो जाएगा? अंडरलाइन। क्लियर है या नहीं? तो ये हो गया हमारा क्या, फॉन्ट टैब। तो इसके अंदर हमने क्या क्या पढ़ लिया कि भाई होम टैब के अंदर एक फॉन्ट टैब होता है, उसके अंदर हमारा क्या आता है? पहले आता है फॉन्ट नेम बॉक्स आता है, फिर क्या आता है? फॉन्ट साइज़ बॉक्स आता है, फिर एक कैपिटल ए होता है इंक्रीज़ करने के लिए और ये होता है डिक्रीज़ करने के लिए। और हमारे पास क्या होता है? बोल्ड होता है, इटैलिक्स होता है और क्या होता है? अंडरलाइन होता है। इस तरह से हमारे पास क्या होता है? ऑप्शंस होते हैं। क्लियर है? और सारे किसमें आते हैं? फॉन्ट में, होम टैब में। होम टैब के किस ग्रुप में? फॉन्ट ग्रुप में। क्लियर है यहाँ तक? नेक्स्ट हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि अलाइनमेंट कितने टाइप के होते हैं हमारे पास, अलाइनमेंट पढ़ने हैं हमें, ठीक है या नहीं? करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.